हर हर महादेव। आप सभी का हमारे चैनल shiv katha upay पर बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप सब? मैं आशा करती हूँ मित्रों आप सभी स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। दर्शकों, आप सभी जानते हैं 11 जनवरी दिन गुरुवार को पौष माह की अमावस्या तिथि है। इस अमावस्या तिथि पर यदि आप धन की देवी माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करना चाहते हैं, महादेव का आशीर्वाद प्राप्त करना चाहते हैं, अपने जीवन की समस्त कामनाओं को पूर्ण करना चाहते हैं, तो इस शुभ अवसर को अपने हाथ से आप जाने ना दें। इस शुभ अवसर पर आप इस एक उपाय को अवश्य कर लें। सुबह उठते से ही आपको यह उपाय कर लेना है। इस उपाय के लिए आपको मात्र चुटकी भर हल्दी की आवश्यकता होगी और पांच जगहों पर, पांच स्थानों पर आपको हल्दी से स्वास्तिक बनाना है। स्वास्तिक का चिन्ह बहुत ही लाभकारी माना जाता है। सनातन धर्म में, हिंदू धर्म में स्वास्तिक के चिन्ह को बहुत ही गुणकारी और लाभकारी बताया गया है। इसे बनाने से हमारे घर में माँ लक्ष्मी का वास होता है और घर में सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है। इसे बनाने के लिए चुटकी भर हल्दी लेकर पानी मिलाकर, शुद्ध जल मिलाकर आपको सबसे पहला स्वास्तिक अपने घर के मंदिर में बनाना है। मंदिर बड़ा हो तो मंदिर के ऊपर बनाएं या फिर पूजा की थाली में आप स्वास्तिक बना सकते हैं। दूसरा स्वास्तिक आपको रसोई घर में बनाना है। दक्षिण दिशा की दीवार को छोड़कर बाकी कहीं भी तीनों दिशाओं में आप स्वास्तिक का चिन्ह बना सकते हैं। तीसरा स्वास्तिक घर के मुख्य द्वार के बीचों बीच आपको बनाना है। चौथा स्वास्तिक तुलसी क्यारे पर बनाना है आपको। और पांचवा और अंतिम स्वास्तिक आपको शिवालय जाकर भगवान के शिवलिंग के समक्ष में जो नीचे की तरफ छोटी सी पाली बनी होती है वहां पर आपको स्वास्तिक का चिन्ह बनाना है। दीपक प्रज्वलित करें, माँ लक्ष्मी का घर में वास होगा और महादेव का आशीर्वाद प्राप्त होगा। धन्यवाद दर्शकों, हर हर महादेव।